Hello students, how are you all? Good morning all of you. I am Shruti Patel, teacher of Senior KG. Today we are learning about EVS subject. So बच्चों EVS में प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने नया लेसन स्टार्ट किया था lesson number 19 living and non living things यानी कि सजीव और निर्जीव की बात है यहाँ पे और मैंने आप लोगों को बताया भी था एक्सप्लेन किया था पूरा लेसन लिविंग थिंग्स यानी कि जो सांस ले पाते हैं, खाना खा सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं, उसको हम लिविंग थिंग्स कहते हैं। उसमें हमने देखा था कि हम हम लोग भी खाना खाते हैं, सांस ले पाते हैं, हम आगे बढ़ते हैं यानी बड़े होते हैं तो हम किसमें आते हैं? लिविंग थिंग्स में। उसी तरह से बर्ड्स और एनिमल्स भी हमारे साथ लिविंग थिंग्स में ही आएँगे और जो प्लांट्स है वो भी लिविंग थिंग्स ही है, लेकिन सिर्फ इतना है कि वो एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा सकते। फिर हमने नॉन लिविंग के बारे में ही देखा था, जो हमारे घर में सारी फर्नीचर्स होते हैं, फिर ये हमारी बुक्स है, टेक्स्ट बुक्स है, हमारे घर में टीवी है, फ्रिज है, वो सारी नॉन लिविंग है। क्यों? क्योंकि ना तो वो बड़े होते हैं, ना तो वो एक जगह से दूसरी जगह पे जा सकते हैं और उसकी कोई लाइफ नहीं होती, वो कभी भी बिगड़ सकते हैं। सो, उसको क्या कहते हैं हम? नॉन लिविंग थिंग्स। सो आज हम क्या करेंगे, उसके हार्डवर्ड्स लिखेंगे और लिखते लिखते भी मैं सारा जो हमारा लेसन है फिर से मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी। Okay, so let's start writing. Take on your EVS notebook. First of all write date twenty dash two dash twenty one. Okay, और हम लोगों ने नया लेसन स्टार्ट किया है तो यहाँ पे लिखो lesson number nineteen, capital L I V I N G living A N D N. यहाँ पे अच्छे से दिखाई नहीं देगा इसलिए मैं नीचे लिख रही हूँ, आपको भी ऐसा ही करना है। N O N non, capital L I V I N G living, non living things, capital T H I N G S.
यानी कि सजीव और निर्जीव चीज़ें, उसके बारे में हमें पढ़ना है। ओके, और हमें लिखना है hard words. Write here capital H A R D hard, W O R D S hard words. Okay, first write here. सबसे पहले हमें पढ़ना है लिविंग थिंग्स के बारे में, तो लिखो यहाँ पे L I V I N G living, यानी कि जो चीज़ें जीती है, सजीव है, जो सांस ले पाती है, जो खाना खा सकती है और जो आगे बढ़ सकती है। उसमें दूसरी कौन सी चीज़ें हैं? निर्जीव, यानी कि non living, N O N non, put small dash L I V I N G non living. Okay, living और नॉन लिविंग। नॉन लिविंग यानी कि निर्जीव चीज़ें जो नहीं सांस ले पाती, ना तो एक जगह से दूसरी जगह जा सकती है, ना तो वो खाना खा सकती है, ना तो वो आगे बढ़ सकती है। ओके, उसमें लिविंग थिंग्स में क्या है? जो सांस ले पाती है, यानी कि B R E A T H E breathe यानी सांस लेना। अगर हम सांस नहीं लेंगे तो क्या हम जी पाएंगे? नहीं। नेक्स्ट, ईट फूड, वो तो हमने बहुत बार लिखा है, ग्रो भी हम लोगों ने लिखा है, फिर भी फिर से रिपीट हो जाएगा। लिखो E A T eat, F double O D food, eat food. उसके बाद five number grow, G R O W grow यानी आगे बढ़ना। उसके बाद सिक्स नंबर, कौन सी कौन सी चीज़ें ऐसी होती है जो सांस ले पाती है, उसमें हमारे बुक्स में जो दिया गया है वो हम लिखेंगे। ओके, पहले तो बॉय है, बॉय की स्पेलिंग तो सबको पता ही है। फिर उसके बाद है बर्ड्स, यानी कि B I R D S birds. उसके बाद है एनिमल्स, यहाँ पे लायन और फिश दिया गया है लेकिन हम लिखेंगे animals, A N I M A L S animals यानी सारे एनिमल्स के बारे में आ जाएगा, इसलिए एनिमल्स लिखाया। और क्या होता है plants, P L A N T plants जो एक ऐसी चीज़ है जो एक जगह से दूसरी जगह नहीं ले जा सकती, लेकिन वो हाँ हम जो पानी डालते हैं वो वो पीता है और आगे बढ़ता है, यानी छोटा प्लांट से वो बड़ा ट्री बन जाता है। ओके, और अब हम लिखेंगे non living things. Non living things में कौन कौन है? जो एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा सकते, जिसकी कोई लाइफ नहीं होती। हमारे यहाँ पे टेबल, चेयर, बुक, टेलीविज़न दिया गया है, तो हम वो ही लिखेंगे। वैसे आप लोगों को ये याद रखना है कि हमारे घर में जो सारे फर्नीचर्स होते हैं, ये जो हमारे घर में एक जगह से दूसरी जगह हम उठा के रखते हैं, वो सारी चीज़ें नॉन लिविंग है। ओके, यहाँ पे हमें जो दिया गया है वो हम लिखेंगे। T A B L E table, ten number C H A I R chair, eleven number B double O K book और last twelve number T E L E V I S I O N television. आपको पता है हम लोग जो टीवी टीवी बोलते रहते हैं ना, उसको टेलीविज़न बोलते हैं। ओके, सो ये था हमारा लेसन। ये पूरा लेसन इसी में आ गया। कैसे? पहले तो हमें पढ़ना है लिविंग, नॉन लिविंग थिंग्स के बारे में। सबसे पहला है लिविंग थिंग्स, जो ब्रीथ यानी सांस ले पाता है, खाना खा सकता है और आगे बढ़ सकता है यानी बड़ा हो सकता है। उसमें कौन कौन से आते हैं? बर्ड्स आते हैं, एनिमल्स आते हैं, हम आते हैं, फिर प्लांट्स आते हैं। वो सब क्या है? खाना भी खाते हैं, सांस भी लेते हैं और बड़े भी होते हैं। फिर नॉन लिविंग थिंग्स यानी ऐसी चीज़ें जो एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा सकती, उसकी कोई लाइफ नहीं होती, वो ख़राब हो गया तो वो वहाँ का वहाँ ख़त्म, फिर हमें वो यूज़ में नहीं आएगा। तो वो कौन सी कौन सी चीज़ है? टेबल, चेयर, बुक्स और टेलीविज़न। ओके, समझ में आया? सो, ये आप लोगों को वन टाइम होमवर्क में करना है और ये जो सारी स्पेलिंग है उसको आपको लर्न करना है और याद रखने की ट्राई करनी है। ओके, सो आज के लिए इतना ही। Bye bye.